Hello everyone, welcome to Evergreen Study. तो आज के वीडियो के अंदर हम archive and museum जो हमारी बुक है उसका सबसे important topic what is museum करने वाले हैं, जो हर साल किसी ना किसी हम देख सकते हैं पेपर में ज़रूर से ज़रूर आता है। तो हम वही टॉपिक इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे, व्हाट इज़ museum. तो सबसे पहले हमें museum को ओ बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन में जाने से पहले हमें museum की डेफिनेशन आनी चाहिए कि museum होते क्या हैं। Museum is a building, एक museum क्या होता है, एक बिल्डिंग, एक ऐसा इंस्टीट्यूट होता है जो केयर करता है हमारे collection of artifacts and other object of artist, culture, historians and scientific important. जो हमारे museum एक ऐसी इंस्टीट्यूट, ऐसी बिल्डिंग होती है जो हमारे कलेक्शन होते हैं आर्टिफैक्ट्स के, मतलब जो कलाकृतिक होते हैं, जैसे कोई भी ऑब्जेक्ट हो गया, जैसे कि हमारे हड़प्पा की कोई भी मूर्ति हो गई, मौर्य वंश की, कुषाण के, सारी जो आर्टिफैक्ट कलाकृति होती हैं उन सभी की देखभाल रखते हैं। कोई भी वो हमारे कल्चर से रिलेटेड हो सकते हैं, हमारी हिस्ट्री से रिलेटेड और हमारे साइंस से रिलेटेड कुछ भी हो गए, museum उनकी देखभाल करता है। Many public museum make this item available for public viewing through exhibition that may be permanent और टेम्परेरी। जो हमारे museum होते हैं, museum क्यों होते हैं? क्योंकि हमारे एग्जीबिशन लगते हैं और उसमें हम जो पब्लिक होती हैं वो जाती हैं और वहाँ पर जो चीज़ें होती हैं वो देखती हैं। तो museum में एक ऐसा सा, एक साधन होता है जिसमें कि क्या होता है, हमारे एग्जीबिशन होते हैं, उसमें हम जो आइटम्स होते हैं museum में रखे जाते हैं वो परमानेंट भी हो सकते हैं और टेम्परेरी भी। क्योंकि जो museum होते हैं वहाँ की एक खूबी क्या होती है museum की, कि जो चीज़ें अब रखी हैं क्या पता कुछ समय के बाद वहाँ से वो चेंज हटा के दूसरे museum में चले जाए, इसलिए वो चीज़ें परमानेंट भी हो सकती हैं और टेम्परेरी भी होती हैं। और ये पब्लिक वीविंग मतलब देखने के लिए हो, होते हैं museum. तो समझ आ गया, museum में एक ऐसी बिल्डिंग, ऐसे इंस्टीट्यूट होता है जो केयर करता है हमारे कलेक्शन ऑफ आर्टिफैक्ट्स की, वो हमारे कल्चर, हिस्ट्री या साइंटिफिक से रिलेटेड हो सकते हैं। और ये जो कुछ museum होते हैं वो पब्लिक के लिए होते हैं, जो कि हमें वहाँ के जो ऑब्जेक्ट होते हैं एग्जीबिशन के थ्रू हमें दिखाए जाते हैं, वो आइटम्स परमानेंट भी हो सकते हैं और टेम्परेरी भी। There are many types of museum, बहुत तरह के museum होते हैं, जैसे आर्ट museum होते हैं, नेचर museum होते हैं, हमारे science museum, war museum, children museum, बहुत तरह के और भी होते हैं जिन्हें हम इस चैप्टर जो हमारे इस वीडियो के अंदर पूरे अच्छी तरीके से जानेंगे। According to the International Council of Museum, जो museum होते हैं, जो बहुत सारे museum होते हैं सभी कंट्रीज़ के, वहाँ की एक काउंसिल, एक बैठक होती है सभी जो म्यूजियम्स की, इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ museum वहाँ की एक बैठक होती है, उसको बोला जाता है इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ museum. उन्होंने बताया है कि, कि हमारे जो वर्ल्ड में 2002 कंट्रीज़ हैं तो उनमें कितने museum हैं, 55,000। तो आप देख सकते हो कितनी बड़ी museum की संख्या है। वो क्या है, आप कोई भी इंडिया में भी देख लो, कोई छोटा सा टाउन हो वहाँ पर भी आपको museum मिल जाएंगे। और कोई बड़ी बड़ी सिटी है जैसे कलकत्ता, दिल्ली, तो यहाँ पर भी आपको क्या है, museum देखने को मिल जाएँगे। वैसे ही अनदर कंट्रीज़ में होते हैं, छोटे से टाउन में जाओगे आप वहाँ भी आपको छोटे से छोटा museum देखने को मिल जाएगा और बड़ी सिटीज़ में जाओगे वहाँ भी देखने को मिल जाएगा। आइटमोलॉजी, आइटमोलॉजी क्या होता है? आइटमोलॉजी का मतलब होता है कि ये वर्ड है ये कहाँ से निकला, जो museum वर्ड है वो कहाँ से निकला है, जिसमें हम इंग्लिश में museum जो वर्ड बोलते हैं ये लेटिन भाषा का वर्ड है। लेटिन भाषा में इसको म्यूजिया बोला जाता है और इसको प्लरल फॉर्म में क्या बोला जाता है, museum को museum. और ये कौन सी भाषा से निकला है, लेटिन भाषा से निकला है। लेटिन भाषा में इसको म्यूजिया बोला जाता है। तो जो लेटिन भाषा में जो ग्रीक की जो लैंग्वेज है, तो एंशिएंट ग्रीक में क्या है, जो मोसिया होता था उसके क्यों किस चीज़ को डिनोट करते थे, वहाँ पर जो टेम्पल्स होते थे उनको म्यूजिया बोला जाता था। तो पहले के समय में ऐसा तो नहीं था कि museum होते थे, लोग वहाँ पर जाते थे और अपनी चीज़ें रख देते थे, नहीं, जो राजा वगैरह बनवाते थे उनको टेंपल में रखा जाता था। ऐसे बहुत सारा सामान ऐसे होता गया तो क्या एक संग्रहालय का, एक museum का रूप ले लिया उन्होंने। तो ये क्या है, ये बिल्डिंग होती थी, जो museum होता था एक बिल्डिंग होती थी जहाँ पर ये टेंपल वगैरह डेडिकेट किए जाते थे हमारे ग्रीक में। Hence was a building set apart from study and art. ये कौन सा पार्ट होता था जहाँ पर स्टडी और आर्ट का पार्ट होता था। जो ये म्यूजिया है ये एक ऐसा इंस्टीट्यूट होता था जो कि फिलोसफी और रिसर्च के लिए किया जाता था। और सबसे पहले ये अलेक्जेंड्रिया ने बनवाया था under the Ptolemy one Soter about two eighty BC में बनवाया था। किसने बनवाया था? अलेक्जेंड्रिया ने बनवाया था सबसे पहले जो ये museum बनवाया था। मतलब ग्रीक की बात कर रहे हैं, ये टेंपल के रूप में। तो ये क्या है, अलेक्जेंड्रिया का ये नहीं पता कि उन्होंने museum बनवाया था या लाइब्रेरी। लोगों को लगता है कि लाइब्रेरी बनवाई थी, लेकिन कुछों को लगता है ये museum बनवाया था कि वो अनदर बिल्डिंग पे हो गया। इसलिए ये ज़रूरी नहीं है कि अलेक्जेंडर ने सबसे पहले आ, क्या है museum बनवाए थे, इसलिए इतनी कोई हमें पता नहीं है। तो सबसे पहले जो museum है किसने बनवाया था ये हम नेक्स्ट हमारा टॉपिक है उसमें जानेंगे। तो पर्पस, हमारे museum बनवाने का पर्पस क्या होता है सबसे पहले तो museum बनवाने का पर्पस होता है कि हम जो अनदर अनदर जो हमारी सिविलाइजेशन होते हैं उनके बारे में जान सकते हैं, वहाँ के जो कलेक्ट मटेरियल होता है उसको देख सकते हैं, नए नए मटेरियल को उनको प्रिजर्व कर सकते हैं, हमारे जो पुरानी जो सामान है उसको प्रिजर्व कर सकते हैं, इनप्रिंट कर सकते हैं। और उन ऑब्जेक्ट होते हैं जो हमारे कल्चर साइंटिफिक से रिलेटेड होते हैं उनसे हम कुछ सीख ले सकते हैं, हम एजुकेशन ले सकते हैं। जैसे museum में जाते हैं तो हम पुराने समय की बातें देखते हैं ना, ये क्या करते थे, तो एजुकेशन के साधन से पब्लिक को एजुकेट करने के लिए भी क्या है museum बनाए जाते हैं।
तो हमारे जो museum है, museum के लिए अनदर अनदर बहुत सारे जो लोगों ने डेफिनेशन दी है उनको रीड करते हैं। सबसे पहले जो डेफिनेशन है इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ museum, जो museum की जो काउंसिल होती है वहाँ उन्होंने एक डेफिनेशन दी है। जैसे कि आपको बहुत सारी डेफिनेशन बिल्कुल याद ना करो, लेकिन ये डेफिनेशन आपको ज़रूर याद करनी है। मैं इसको रीड कर रही हूँ, आप बिल्कुल ध्यान से सुनना। इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ने ये डेफिनेशन दी है 1970 के टाइम में। कब दी है? 1970 के टाइम में। A museum is a non profit. कैसा होता है? एक नॉन प्रॉफिट होता है, एक परमानेंट इंस्टीट्यूशन होता है, एक जगह पर रुका हुआ है ना, परमानेंट है। वो क्या काम करता है? सर्विस करता है सोसाइटी के लिए एंड इट्स डेवलप, और डेवलप होता है पब्लिक के, पब्लिक को दिखाने के लिए और उसको एक्वायर करने के लिए, कंजर्व बचाने के लिए, रिसर्च, नई नई रिसर्च करने के लिए, कम्युनिटी वगैरह के लिए, एग्जीबिशन करने के लिए। वो कोई भी हो सकते हैं, टेंजिबल या नॉन टेंजिबल जो हेरिटेज होती है हमारी पुरानी पुरानी हेरिटेज होते हैं उनकी सुरक्षा के लिए। Of humidity and the environment for the purpose, और जो लोग होते हैं उनके पर, कौन से पर्पज़ के लिए, उनको एजुकेशन करने के लिए, स्टडी करने के लिए और इंजॉय के लिए जो हमारे museum है ये बनाए जाते हैं। तो इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ museum ने आ, हमें डेफिनेशन दी है 1970 के टाइम में। A museum is a non profit permanent institution in the service of society and its development open to public which acquire, conserve, research communities and exhibition the tangible and non-tangible heritage of humanity and its environment for the purpose of education, study and enjoyment. तो ये डेफिनेशन आपको ज़रूर याद रखनी है। उसी तरीके से दी कैनेडियन museum एसोसिएशन में ने भी एक डेफिनेशन दी है। A museum is a non profit permanent, एक परमानेंट होता है और नॉन प्रॉफिट, नॉन प्रॉफिट होता है, बिल्कुल सेम है। That does not exist primary for the purpose of conducting temporary exhibition and that is open to the public during regular hours. लेकिन उन्होंने क्या बोला, ये क्या हुआ, अस्थायी होते हैं, मतलब कि एक जगह नहीं होते, क्योंकि वो उसके मटेरियल होते हैं वो एक जगह से दूसरे जगह जाते रहते हैं। और उन्होंने बताया है कि ये पब्लिक के लिए रेगुलर आवर में होता है, मतलब कि उनका एक टाइम पीरियड होता है। जैसे कि हमारे यहाँ पर जैसे हमारा नेशनल museum है दिल्ली के अंदर, उसका टाइमिंग भी अलग है। वहाँ पर क्या है, नेशनल हॉलीडे वाले दिन छुट्टी रहती है और हमारी मंडे की छुट्टी रहती है नेशनल museum की। तो क्या ये ओपन रहते हैं पब्लिक के लिए रेगुलर आवर्स में, उनका टाइम पीरियड है। ये नहीं कि आप 12 बजे आप museum में जाओगे तो आपको दिखाई देंगे, नहीं, ऐसा नहीं होगा। और ये पब्लिक होते हैं उसके पर्पस के लिए, कौन से पर्पस के लिए, उनको कंजर्व करने, प्रिजर्व करने के लिए, उनको स्टडी करवाने के लिए, सब कुछ पब्लिक को एग्जीबिशन करवाए जाते थे, जाते हैं for the institution enjoyment of the public object and specific of education and culture value. लोगों को उनकी कल्चर की वैल्यू हो, उसके एजुकेशन की वैल्यू, इसलिए लोगों को एग्जीबिशन वगैरह दिखाया जाता है, including the artisan, scientific history and technology material.
The Canadian museum association एक डेफिनेशन दी है, a museum is a non profit permanent establishment that does not exist primarily for the purpose of conducting temporary exhibition and that is open to public during regular hour and administrative in the public interest for the purpose of conservation, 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 preserving and studying, interpreting, assembling and exhibition to the public for the institution and the enjoyment of the public, object and specimen on education and culture value including artisan, scientific, historical and the technology material. तो ये भी आप डेफिनेशन ज़रूर से ज़रूर याद रखना है। तो हमारे ये क्वेश्चन तो आ गया। अब हम देखते हैं जो हमारी हिस्ट्री है, सबसे पहला museum कौन सा बनाया गया। जैसे हमने अलेक्जेंड्रिया के बारे में पढ़ा था, लेकिन उसमें ये नहीं पता था वो एक लाइब्रेरी थी या museum था। बट अब हम देखते हैं सबसे पहला जो museum है वो कहाँ बनाया गया था। One of the oldest museum, सबसे पुराना जो museum है इलागाल्डी नैना museum, सबसे पुराना इलागाल्डी नैना museum है वो है जो कि एक प्रिंसेस ने बनवाया था, इलागाल्डी ने। उस प्रिंसेस का नाम ही अपने प्रिंस, उस प्रिंसेस ने अपने नाम से ही museum का नाम रखा है। और वो कहाँ पर है? इराक में। आज, आज के टाइम में वो कहाँ पर है? इराक में है, जो कि उन्होंने बनवाया था न्यू बेबीलोना एम्पायर जब ख़त्म हो गया था तब उन्होंने बनवाया था, ये उनकी याद में बनवाया था मतलब। और तो इस साइट की जो डेट है वो 530 बीसी ही है। और उन्होंने क्या है वो हमारी जो मेसोपोटामिया की सिविलाइजेशन है उससे रिलेटेड जो डेट है, जैसे कि हमारी मेसोपोटामिया और जो ये हमारा museum बनाया गया था इराक में, ये क्या है दोनों की जो डेट है वो समान है, एक जैसी है। तो वहाँ पर एक क्ले, एक मिट्टी के लेबल लगा हुआ है जो कि तीन लैंग्वेज में क्या बातें लिखी हुई हैं कि इसकी हमारी हिस्ट्री को रेफरेंस करता है, हमारी हिस्ट्री बता रहा है ना कि 530 में सबसे पुराना क्या है museum बनाया गया था। और उसके साथ ही हमें museum की डिस्कवरी के बारे में बता रहा है कि वहाँ पर क्या-क्या मटेरियल है। वहाँ पर ये तीन लैंग्वेज में लिखी हुई हैं ये बातें। It is classified the museum were the temples and the pretend were the house seat collection of the vaulting of a painting and sculpture were displayed in the garden, former theater and the bath houses. क्या होता था पहले के टाइम में लोगों को ये थोड़ी था कि वहाँ पर museum होते थे, वहाँ पर टेम्पल्स वगैरह में रखे जाते थे, उनको कलेक्शन वगैरह जो भी क्या पेंटिंग स्कल्पचर होते थे उनको रखा जाता था। जो मैंने बताया था अलेक्जेंड्रिया का जो museum था, it is the believe that सबसे पुराना museum इसको माना जाता है। While it connect to library of Alexandria, ये लगता है कि वहाँ पर लाइब्रेरी थी या museum था, ये पता ही नहीं है। Different building from the library और the part of the library, ऐसा माना जाता है कि ये लाइब्रेरी museum दोनों इकट्ठा था, लेकिन लाइब्रेरी museum तो बहुत अलग-अलग होती है चीज़ें, तो ये माना जाता है कि वो museum था, वो लाइब्रेरी है, और हम उसे उन लोगों को लगता है कि वो सबसे पुरानी जो वहाँ पर अलग जो बिल्डिंग में museum बनाया गया होगा। लोगों को पता नहीं है क्योंकि कुछ जो चीज़ें हैं वो टूटी हुई हैं बिल्कुल, ठीक है, क्योंकि हमें पुराने समय की बातें इतनी वो नहीं है कि हमें पूरी ठीक ठाक मिल जाए, क्या वो बहुत हद तक टूट चुकी हैं। While little was known that the museum is the inspiration of museum during the Renaissance period, मतलब कि ये माना जाता है रिलायंस पीरियड होता है पुनर्जागरण का, जब बहुत सारे जो कंट्रीज़ में क्या हो रहा था, पुनर्जागरण हो रहा था, लोगों को नई नई कल्चर के बारे में पता, टेक्नोलॉजी के बारे में पता चल रहा है, तब museum बने होंगे ऐसा लगता है। The royal prince palace also function at the kind of जो रॉयल पैलेस होते थे वहाँ पर क्या होते, तुम देखते हो पुराने पुराने समय की हवेलियाँ मूवीज़ वगैरह में कोई भी आप कहीं भी देखते होगे तो क्या होता है वहाँ पर क्या है, बड़ी बड़ी पेंटिंग लगी होती है। तो ये पेंटिंग क्या होती थी, जो एम्बेसडर होते थे, जो राजदूत होते थे, वो राजा के लिए गिफ्ट लेके आते थे और गिफ्ट को लगा दिया जाता था। और वो राजदूत होते थे वो सभी जगह घूमते थे पैलेस में और ये सारी चीज़ें देखा करते थे। लेकिन जो आम जनता होती थी पहले उनके लिए भी कोई भी क्या है वो चीज़ें नहीं देख सकते, किंग के पैलेस में आने की अनुमति नहीं होती थी। तो किंग का पैलेस क्या था, पहले museum हुआ करता था। अर्ली हिस्ट्री, अब अर्ली हिस्ट्री को देखते हैं। Early history being a private collection, private होता था, मैंने बताया कि प्राइवेट होता था, किसी भी आम इंसान को वहाँ पर आने की अनुमति नहीं होती थी। जो आर्टिफैक्ट्स होते थे उनको क्या बोला जाता था, वंडर रूम्स। वंडर रूम मतलब जैसे घूमने वाला, क्योंकि हम museum में जैसे घूमते हैं ना, हर जगह कोई ना कोई चीज़ें होती हैं उसको देखते हैं। तो जो museum जैसे राजा का घर होता था उसको वंडर्स रूम बोला जाता है, क्योंकि वहाँ पर घूम घूम के हम नई नई आर्टिफैक्ट्स देखते हैं, हमारी कलाकृति देखते हैं। One way the enlightenment during this time period gained a higher social status. ये मानो कि किसी के घर में ये सारी चीज़ें, नई नई स्कल्पचर्स हैं, नई नई पेंटिंग है, लोग उनकी जो सोशल वैल्यू बढ़ेगी नहीं बढ़ेगी इससे क्या है, इसलिए अर्ली हिस्ट्री में ये चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छी मानी जाती थी। The first public, सबसे पहले प्राइवेट था ना, लोग अपनी फैमिली के मेंबर्स देख सकते थे और बड़े बड़े जो हाई स्टेटस होता था जिनका वो ही देख सकते थे राजा के दरबार में आके। लेकिन पब्लिक, पब्लिक जो museum है वो मिडल और अपर क्लास के लिए ही खुला सबसे पहले 1759 में। 1759 में सबसे पहला जो museum है वो अपर और मिडल क्लास के, मतलब लोअर क्लास के लिए नहीं खुला है, खुला है। सबसे पहले ब्रिटिश ने ओपन किया था 1759 में ये museum. फिर फ्रांस ने फर्स्ट museum ओपन करा 1793 में, फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ था तब उन्होंने क्या है सभी लोगों को अनुमति दे दी थी, आप लोअर क्लास के हो अपर क्लास के मिडल, सभी लोग आराम से आ जा सकते थे।
अब मॉडर्न हिस्ट्री देखते हैं, museum से रिलेटेड हमारी मॉडर्न आज के समय में कैसे हिस्ट्री हमारी, ये देखते हैं। अब पीरियड ऑफ, एक ऐसा पीरियड है आज के समय में हम museum को जो 19 और 20 जो सेंचुरी को क्या माना जाता है, the period of museum, मतलब the museum period बोला जाता है, the museum as भी बोला जाता है, क्योंकि इस टाइम पीरियड में सबसे ज़्यादा हमें museum देखने को मिले हैं, क्योंकि ये पब्लिक देख सकती थी क्योंकि इस टाइम पीरियड में, लेकिन पहले ऐसा नहीं था। लेकिन और आज के समय में हम बहुत ज़्यादा संख्या में हम museum की जो इंक्रीज़ हो रहे हैं नंबर ये देख पा रहे हैं। और अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक मैनेजमेंट। हम जो हमारे museum होते हैं उनको कैसे मैनेज कर सकते हैं ये देखते हैं। तो इसको मैनेज करने की क्या चीज़ें आती हैं, the role of association with the management of museum. सबसे पहले जो museum का हेड होगा वही तो उसकी देखभाल करेगा। किसी भी, जैसे हमारे नेशनल museum होते हैं वहाँ पर तो जो हमारी गवर्नर होती है, हमारी गवर्नमेंट होती है, वो ध्यान देगी। तो वहीं जो museum होते हैं वो एसोसिएशन होती है वही देखभाल करते हैं। But every museum has a hierarchy of governance with the board of trustee. हमारे museum में क्या होता है, एक बोर्ड ऑफ ट्रस्टी होता है, एक बोर्ड ऑफ डायरेक्ट होता है, जो कि हमारे museum को मैनेज करता है, देखभाल करके रखता है कि अब ये museum में ये चीज़ें आएगी, ये चीज़ें नहीं आएंगी, जो पैसे वैसे का रिलेटेड जो काम होता है ये हमारे मैनेज कौन करते हैं, हमारे बोर्ड ऑफ ट्रस्ट और बोर्ड ऑफ डायरेक्ट करते हैं। तो इनके काम देखते हैं, बोर्ड ऑफ ट्रस्ट क्या काम करता है और बोर्ड ऑफ डायरेक्ट क्या काम करता है। Together the board of direct establish a system of governance in the guides. क्या काम करता है हमारे बोर्ड ऑफ डायरेक्ट, ये पॉलिसी वगैरह होते हैं इनको देखता है कि अब यहाँ पर क्या है, नई नई जो एग्जीबिशन यहाँ पर होंगे, यहाँ पर ये चीज़ें रखी जाएंगी, सब कुछ कौन रखता है, हमारा बोर्ड ऑफ डायरेक्ट ध्यान रखता है। Board of trust and the board of direct, कई जगह क्या होता है ये दोनों सेम एक ही जैसे होते हैं और ये दोनों इकट्ठा काम करते हैं। The board govern the museum and is responsible to inquire the museum finance. ये काम क्या करते हैं, दोनों मिलकर फाइनेंस का पैसे से रिलेटेड काम रखते हैं। जैसे कई जगह होते हैं हमारी टिकट लगती है हमारे museum वगैरह, तो इनका ध्यान रखते हैं। This set standard and policy, policies का ध्यान रखते हैं कि अब ये मूर्ति आएगी ये नहीं, ये सब कुछ ध्यान हमारे बोर्ड ऑफ ट्रस्ट और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर रखते हैं। Some museum use the term direct और ट्रस्टी, लेकिन क्या होता है कुछ museum में दोनों की भावना मतलब कि काम है दोनों के सेम होते हैं, बट लेकिन क्या है हर जगह ये सेम नहीं होते। बड़े-बड़े जो museum होते हैं इन दोनों का काम अलग-अलग से बांटा गया है। जैसे कि हमारे बोर्ड ऑफ डायरेक्ट होते हैं वो नॉन प्रॉफिट कॉरपोरेशन होते हैं, बट हमारे बोर्ड ऑफ जो ट्रस्ट होते हैं वो ट्रस्ट का काम करते हैं, मतलब कि वो ट्रस्टी का काम करते हैं कि लोगों को ये चीज़ें मिलनी चाहिए तो मिलनी ही चाहिए। फाउंडेशन का ध्यान रखते हैं, जो कि उन्होंने शपथ ली थी कि मैं इसका अच्छी तरीके से जैसे बना है वैसे चलता रहेगा सारा काम, तो ये सारे बोर्ड ऑफ ट्रस्ट का काम करते हैं।
काम करते हैं। अब बोर्ड ऑफ डायरेक्ट होते हैं, वो क्या काम करता है? बोर्ड ऑफ डायरेक्ट करता है पब्लिक कम्युनिटी के लिए कि वहाँ पर जो स्टाफ है, जो गाइड वगैरह ये हमें दिखाते हैं ना museum में हम जाते हैं, ये चीज़ें देखो आप, ये ये है, ये सब कुछ हमारे बोर्ड ऑफ डायरेक्ट स्टाफ वगैरह का ध्यान हमारे बोर्ड ये बोर्ड ऑफ डायरेक्ट करते हैं, गाइड करते हैं museum को कि इस प्रकार से यहाँ पर पॉलिसीज होगी, यहाँ पर नहीं होगी, ये हमारे बोर्ड ऑफ डायरेक्ट करते हैं। तो हमारे museum होते हैं, वहाँ पर अलग अलग पोजीशन होते हैं, ये काम ये करेगा, ये वाला काम ये करेगा, ये वाला काम ये करेगा। तो सबसे पहले हमारे आते हैं क्यूरेटर। क्यूरेटर क्या होते हैं? एक ऐसे होते हैं, एक सबसे इंपॉर्टेंट काम इसका होता है क्योंकि एग्जाम जो हमारी एग्जीबिशंस होते हैं उनकी थीम सेलेक्ट करते हैं कि ऑडियंस को ये पसंद आएगी अब की बार ये नहीं, ये सब कुछ हमारे क्रिएटर ही करते हैं। सेकंड आता है हमारे कलेक्शन मैनेजमेंट, जो हमारे कलेक्शन होते हैं, हमारे कोई भी मेटल का, हमारे ऑब्जेक्ट का, उसका ध्यान हमारे कलेक्शन मैनेजमेंट रखते हैं। रजिस्टर कौन करते हैं, मतलब रजिस्टर से नाम होते हैं, जो डॉक्यूमेंट आ रहा है किसी दूसरी जगह से आ रहा है, जैसे कि हमने हमारा कलकत्ता से सामान दिल्ली आ रहा है, दोनों museum से शिफ्ट हो रहा है ना सामान, तो ये ध्यान हमारा रजिस्टर वाला काम करेंगे। फिर होता है एजुकेटर। एजुकेटर मतलब जो पढ़ा लिखा होता है, तो पढ़ा लिखा जो गाइड का काम करते हैं, जो स्टाफ वगैरह का टूर का काम करवाते हैं, जो पब्लिक लोग हैं, जैसे हम लोग जाते हैं museum में, तो हमें कौन गाइड करता है, हमारे जो वहाँ पर टूर टूर करवाते हैं, वो गाइड करवाते हैं ना, तो उन्हें बोला जाता है। तो वो हमें टीचर हमें ट्रेनिंग वगैरह देखते हैं, क्लासरूम वगैरह ये चीज़ें दिखाते हैं कि वॉलेंटियर्स होते हैं, ये एजुकेटर का काम होता है। लोगों को नए नए एजुकेटर को भी हायर करने का काम एजुकेटर का होता है वहाँ पर कि अब ये वाला गाइडर आएगा यहाँ पर, ये वाला स्टाफ अब नया, ये सब कुछ ट्रेनिंग वगैरह का काम ये करते हैं। अब हमारे एग्जीबिशन एग्जीबिशन होते हैं हमारे उनके डिज़ाइनर कि अब की बार ये लेआउट होगा, ये डिज़ाइन रखा जाएगा हमारी, ये सब कुछ हमारे एग्जीबिशन डिज़ाइनर का काम होता है। कंजर्व मतलब कंजर्व करना, जो हमारी चीज़ें होते हैं, कंजर्व मतलब कि किस प्रकार से कंजर्व करेंगे, जैसे आपको पता है कीड़े होते हैं हमारी जो मूर्ति वगैरह खा जाते हैं, इनको काम संभालने का काम कंजर्वेटर का होता है। तो ये कैसे होता है, जो मूर्ति वगैरह होते हैं, जैसे लकड़ी का सामान हो जाता है, जो कीड़े वगैरह लग जाते हैं उनको खा जाते हैं ना, तो ये कंजर्वेटर का काम होता है उनको संभालना। वहीं प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन क्या है, जैसे कि मैंने बताया कि इंसेक्ट वगैरह होते हैं उसको खा जाते हैं, तो इसके लिए हमें प्रोटेक्शन चाहिए। जैसे कि अर्थक्वेक आ जाता है, सुनामी वगैरह आ जाते हैं, तो museum वगैरह का सामान भी तबाह हो सकता है। इसके लिए हमें प्री प्लान होना पड़ेगा, जिससे कि हम क्या है अपने museum वगैरह के तबाही से बच सकते हैं। The culture property stored in museum, जो हमारी कल्चर होते हैं, अलग अलग कल्चर हम देखते आ रहे हैं हमारे टाइम पीरियड से, बहुत लंबे टाइम पीरियड से, उसको स्टोर करने का काम museum का काम कर, होता है। तो मैनी कंट्रीज में क्या डिजास्टर वगैरह आ जाते हैं, वॉर हो जाते हैं, अटैक टेररिस्ट अटैक हो जाते हैं, तो इसके लिए हमें इमरजेंसी के लिए क्या है, हमें प्लान होना पड़ेगा, प्रोटेक्शन करनी पड़ेगी हमारी museum की। तो इसके लिए यूनेस्को है, हमारा United Nation Education Scientific Culture Organization है और ब्लू शील्ड है इंटरनेशनल, उन्होंने दोनों ने मिलकर एक प्रोग्राम बनाया है, हेग कन्वेंशन बनाया है। हेग हेग एक जगह का नाम है, वहाँ पर एक मीटिंग होती है यूनेस्को और ब्लू शील्ड, बहुत सारे museum की बैठक होती है। तो 1954 में होती है सबसे पहली बैठक और उसमें वो ध्यान रखते हैं कि इमरजेंसी के समय हम ये काम करेंगे, ये नहीं करेंगे। और फिर सेकंड मीटिंग होती है हमारी 1999 में, ये सब कुछ प्रोटेक्शन वगैरह का हमारे ये करते हैं यूनेस्को और ब्लू शील्ड। अब देखते हैं हमारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के museum होते हैं, जैसे एग्रीकल्चर के हो गए, आर्कियोलॉजिस्ट के हो गए, डिज़ाइन के, कल्चर museum हो गए, साइक्लोपीडिया के, हिस्ट्री के, मैरिटाइम के, मेमोरियल के, वर्चुअल के, आर्किटेक्ट के, आर्ट के, बायोग्राफी के, कम्युनिटी के, फोक, ये बहुत सारे टाइप्स के हमारे museum होते हैं। और ये museum हमारी क्या है, हमें अलग अलग कल्चर डिफाइन करते हैं। टॉपिक, ये टॉपिक हमारे यहीं तक था। Thank you for watching. If you like our video then like, share and subscribe. यदि आपको इससे रिलेटेड कोई भी वीडियो और चाहिए हो, जैसे हमारे नेशनल museum archives के बारे में, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बोल सकते हो, मैं आपको ज़रूर से ज़रूर इसकी वीडियो बनाकर दूंगी। और आप मेरे telegram चैनल से जुड़ जाइए, जो कि मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगी, जिससे कि आपको ये पीडीएफ है वहाँ से जाके कलेक्ट कर सकते हो। Thank you.